दोस्तों ओम नमः शिवाय। मैं हिमांशु शर्मा आपके अपने ही YouTube channel astro with sharma jee में आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। कैसे करें शिवलिंग निर्माण? जी हां, कैसे करें शिवलिंग निर्माण, शास्त्रोक्त प्रमाण के साथ, शास्त्रोक्त प्रमाण के साथ आज मैं जो चीजें बोलने जा रहा हूं उसे मैं आपकी सेवा में रखूंगा। कैसा होना चाहिए, किस वर्ण के लोगों को किस रंग का शिवलिंग निर्माण करना चाहिए, शिवलिंग का निर्माण मिट्टी के अलावा और किन-किन चीजों से कर सकते हैं और शिवलिंग के अंदर क्या-क्या खूबियां होनी चाहिए, यह चारों पांचों विषय वस्तु को आज मैं Shiv पुराण के प्रमाण सहित आपकी सेवा में रखने का पूरा पूरा प्रयास करूंगा। चलिए सबसे पहले प्रमाण दे देता हूं, फिर उस स्थान में लिखा क्या है वह मैं आपकी सेवा में रखूंगा। Shiv पुराण, Shiv पुराण का प्रथम खंड, प्रथम खंड का विद्वेश्वर संहिता का अध्याय नंबर 11 का श्लोक नंबर 4, 5, 7, 22 और 23 में शिवलिंग निर्माण के विषय में कुछ दो चार बहुत बहुत ही छोटी छोटी लेकिन बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण विषय वस्तु उसमें बताया गया है, वह मैं आपकी सेवा में रखने का प्रयास करता हूं। सबसे पहली बात Shiv पुराण की कथा कहती है कि Shiv जी की जो ऊंचाई है वह शिवलिंग बनाने वाले व्यक्ति के 12 अंगुलों की होनी चाहिए। सेंटेंस रिपीट करता हूं, जो व्यक्ति शिवलिंग बना रहा है, जो भी व्यक्ति उस पार्थिव शिवलिंग को बना रहा है, उस व्यक्ति के 12 अंगुल के ऊंचाई की शिवलिंग होनी चाहिए। 12 अंगुल अर्थात 5, 10 और 2 12, ठीक है, मोटा मोटा इतना बड़ा, एक बित्ते के बराबर के ऊंचाई का वह शिवलिंग होना चाहिए। यह Shiv पुराण प्रथम खंड विद्वेश्वर संहिता अध्याय नंबर 11 में लिखा हुआ है। विषय वस्तु को आगे बढ़ाते हैं। जब कभी भी आप शिवलिंग का निर्माण करें, जब कभी भी आप शिवलिंग का निर्माण करें, शिवलिंग के साथ ही साथ नंदी जी, सर्प, त्रिशूल, डमरू, गौरी गणेश, माँ पार्वती, वीरभद्र जी, कार्तिकेय मुख जी, कार्तिकेय जी, जो भी उनके गण है, 1, 2, 5 Shiv जी के गण हो या Shiv जी के परिवार के कोई सदस्य हो, उनकी संख्या को आप जितना अधिक बढ़ाएंगे उतना ही अधिक उस शिवलिंग के पूजा करने का महत्व है। कभी भी कभी भी शिवलिंग की पूजा अकेले नहीं की जाती है, उनके साथ उनको, उनके गणों को, उनके परिवार की पूजा अवश्य ही अवश्य ही करें। यह Shiv पुराण की कथा कहती है।
जब कभी भी आप पार्थिव शिवलिंग बनाते हैं तो इस चीज का विशेष ध्यान रखने के लिए कहा गया है Shiv पुराण में कि वर्णों के अनुसार यदि बात किया जाए तो शिवलिंग का निर्माण चार अलग-अलग रंगों में किया जाता है। ब्राह्मण वर्ग के लिए सफेद रंग के शिवलिंग के निर्माण की बात कही गई है। क्षत्रिय वर्ण के लोगों के लिए लाल रंग के शिवलिंग के निर्माण की बात कही गई है। वैश्य वर्ण, तीसरा जो वर्ण है हमारा वैश्य वर्ण, वैश्य वर्ण के लिए पीले रंग के शिवलिंग के निर्माण की बात कही गई है। और जो शूद्र वर्ण के लोग हैं उनके लिए काले रंग के शिवलिंग के निर्माण की बात कही गई है। चार अलग-अलग रंगों के विषय में कहा गया है Shiv पुराण के विद्वेश्वर संहिता में। एक और, एक और बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, जब कभी भी, जब कभी भी लोग पार्थिव शिवलिंग बनाते हैं तो वह सिर्फ और सिर्फ मिट्टी का बनाते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। Shiv पुराण में सात, आठ, दस अलग अलग अल्टरनेट दिया गया है पार्थिव शिवलिंग बनाने के संदर्भ में। कौन कौन सी चीजों का हम पार्थिव शिवलिंग बना सकते हैं? चलिए दोस्तों, वीडियो को तो मैं कंटिन्यू रखूंगा ही, उसके पूर्व मैं आप सभी से एक बहुत ही छोटा सा आग्रह करता हूं, आप अभी तक हमारे इस वीडियो में बने हुए हैं, वीडियो अच्छी लग रही होगी दोस्तों तो लाइक अवश्य करें, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय, जी हाँ कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें, उस ईश्वर का नाम अवश्य लिखें जिसके अनुकंपा से मैं इस वीडियो को बोल रहा हूं और आप इस वीडियो को देख रहे हैं। चलिए विषय वस्तु को आगे बढ़ाते हैं। Shiv पुराण की कथा कहती है कि आप पार्थिव शिवलिंग मिट्टी के अलावा आटे से भी बना सकते हैं। फूलों के विषय में बात कहा गया है, फूल नहीं फूलों, प्लूरल नंबर का यूज किया गया है, बहुवचन का यूज किया गया है। कई तरह के फूलों से जोड़ के भी आप शिवलिंग का निर्माण कर सकते हैं। यदि एक किसी पर्टिकुलर फूल से ही आपको शिवलिंग बनाना है तो आपको वहां पर कनेर फूल का ऑप्शन मिलता है, आप कनेर पुष्प के माध्यम से भी शिवलिंग का निर्माण कर सकते हैं। आप मक्खन से भी शिवलिंग का निर्माण कर सकते हैं। Shiv पुराण की विद्वेश्वर संहिता आठ दस अलग अलग हमें अल्टरनेट देती है पार्थिव शिवलिंग बनाने के विषय में। चलिए दोस्तों, आज के कार्यक्रम को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले कार्यक्रम में मैं फिर एक नए विषय वस्तु के साथ आपकी सेवा में अवश्य ही हाजिर होऊंगा। आज के लिए ओम नमः शिवाय।